नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha Khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मणिपुर में हिंसा पर समीक्षा बैठक करने के बाद आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अमित शाह ने कहा कि 29 अप्रैल को मणिपुर हाईकोर्ट के एक जल्दबाजी भरे फैसले के कारण यहां पर जातीय हिंसा और दो समुदायों के बीच में हिंसा की शुरुआत हुई। अमित शाह ने कहा कि केंद्र सरकार ने हिंसा की घटनाओं की जाँच के लिए उच्च न्यायालय के एक सेवानिवृत्त न्यायाधीश की अध्यक्षता में एक न्यायिक आयोग का गठन किया है। मणिपुर के राज्यपाल नागरिक समाज के सदस्यों के साथ एक शांति समिति का नेतृत्व करेंगे। उन्होंने कहा कि इसी के साथ CBI भी कुछ मामलों की जांच करेगी। शाह ने इसी के साथ ऐलान किया है कि मणिपुर सरकार डीबीटी के माध्यम से मृतक परिजनों के पाँच-पाँच लाख रुपया का मुआवजा प्रदान करेगी। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार भी डीबीटी के माध्यम से मृतक पीड़ितों के परिजनों को पाँच-पाँच लाख रुपया का मुआवजा देगी। अमित शाह ने कहा कि हिंसा की घटनाओं की जांच के लिए मणिपुर में कई एजेंसियां काम कर रही हैं। साजिश की ओर तो इशारा करने वाली हिंसा की छह घटनाओं की उच्च स्तरीय CBI जांच होगी। उन्होंने कहा है कि हम सुनिश्चित करेंगे कि जांच निष्पक्ष हो और दोषियों को दंडित किया जाए।